हलो दोस्तों स्वागत है अब सब का हमारे अपने यूट्यूब चनल कॉंपटिशन दुनियावे थमंद पे तो दोस्तों आप सब जैसा कि पूछ रहे थे कि एक्जाइम डेट क्या हो सकती है कब हो सकता है एक्जाइम किस तरीके से अपने प्रिपरेशन को कंटिन्यू रखे में कावी सारे कमेंट्स कल भी और पूराने वीडियो पर भी आए हुए थे और जैसा कि कल मैंने एक वीडियो बताया था और नोडिस भी आया हुआ है कि जैसे सी का जो एक्जाइम डेट बढ़ा दिया मतलब ऑनलाइन जो एप्रिकेशन फॉर्म का डेट है वो बढ़ गया एक क्या बोच सकते एक्सपेक्टेड डेट पे हम लोग बिल्कुल से पहुंच जाएंगे और आप बिल्कुल से अग्री करोगे अभी दोस्तों जैसा कि मैं बता दू सुबह के बज रहे हैं दो पसके आठ मिनट पास तारिक आपको वीडियो दिन में मिलेगी आप देख सक हुआ क्यों क्योंकि 18 से 17 अक्टोबर तक ही फॉर्म ब्रेट था मतलब ऑक्टोबर महीना खत्म होते होते सारा प्रकेरिया खत्म हो जाता ठीक है सारे प्रकेरिया से मेरा मतलब है दोस्तों online form भड़ना परिक्षा सोलक फोटो हस्ताक्षर और साथ में आवेदन पत्र में जो संसोजित करना है जो error correction है उसके लिए जो दो दिन तीन दिये जाते हैं वो सारा online process complete हो जाता आपको दोस्तों in the month of October 30 October से पहले सब कुछ complete हो जाता लेकिन अभी scene बदल गया है अभी क्या हो गया है कि अभी dates बढ़ गया है बढ़ गया है तो क्या हो गया कि अब जो complete होगा आपका process दोस्तों देख सकते हैं 20 से 22 November मतलब 20 से 22 November तक आपका ये complete process चलेगा तो आप एक तरह से में मुद्दे पे आते हैं तो फिर एक्जाम कब हो सकता है तो मैं आपको ये clear 100% बता दूँ दोस्तों कि आपका एक्जाम जो होगा वो नाहीं November में होगा नाहीं December में और दोस्तों ये भी बता दूँ आपको कि December में भी कोई भी chances नहीं हैं बिल्कुल से कोई chances नहीं क्यूंकि आपको मालूम होगा December मन में election हो जाएगा जी हाँ दोस्तों December में election dates आ जाएगे तो जहारखन की election दोस्तों late November end या फिर आप बोल सकते हो पूरी December चलने वाला है तो यह जो election का फंड़ा होगा यह December में चलेगा तो यहां से यह भी क्लियर हो गया कि December भी एक्जाम नहीं हो सकता तो अब exam होगा कब दोस्तों यह वह क्लियर बता दो दोस्तों January के end में ठीक है मतलब minimum time बताए जा रहा है कि January के end में expected है exam हो या फिर इसके बाद in a month of February अगर JSC actively सारे काम को करती है और अगर सही तरीके से चलता है तो यह January के end में या फिर February तक exam होने के आसार हैं दोस्तों दिसंबर में काफे कम chances मुझे लग रहे हैं कि exam हो पाएगा ठीक है तो दिसंबर में तो होना नहीं है तो January लास्ट या तो फिर February आप एक गोल जो लेकर के चल सकते हो वह बीस जनवरी का आप मान के चलो क्योंकि अगर डेट मतलब अगर जनवरी में नही पास 110 दिन है मेरे को कितना त्यारी करना है किस सब्जेक्ट में कहा टाइम जितना देना है तो उस एकॉर्डिंग लिए अपनी प्रिपरेशन को continue रख सकते हो तो दोस्तों मेरी तरफ से expected date with saying all the circumstances जो भी factors अभी है चाहे वो election का factor हो चाहे exam का जो form भराने का जो प्रकिरिया होगा वो सब मैंने जो भी खुली किताब की तरह है दोस्तों सारी चीज़े हैं online मीडिया पे तो वो सारी चीज़ों को रखने के बाद जो एक date निकल रहा है दोस्तों anyhow वो तो जनवरी या फिर February में ही निकल रहा उसे पहले कोई चांस नहीं है तो मेरी analysis में दोस्तों यही निकल कर बात सामने है आसा करता हूँ आपको वीडियो पसंद रही होगी अगर आपको वीडियो सही लगा और इतनी रात को अफिले वीडियो बना रहा हो दोस्तों तो इतना तो आपका लगा हो exam date और जो expectation मेरी रही seeing all the circumstances जो भी चीजे थी वो मैंने आपके सामने इस परस्ट रख दी हैं बात को तो मिलते हैं नई वीडियो में दोस्तों नए अपडेट के साथ जैसे सी जील के लिए बने रहे हैं मारे चैनल के साथ अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल भी अपिना सबस्क्राइब किये कही मत जाना मिलते हैं नहीं वीडियो में तिल दिन कीप वाचिंग कीप लाइकिंग कीप सपोर्टिंग एस थैंक्स अलाट कैस